Makke ki roti aur sarson ka saag, सर्दियों की ये खास और स्पेशल recipe. बनाना बिल्कुल सिंपल है, फूली फूली सॉफ्ट makkai ki roti aur saag बहुत ईजी तरीके से मैं बनाना बताऊंगी। तो सबसे पहले इस टेस्टी से साग को बनाते हैं। साग बनाने के लिए यहाँ पर 250 ग्राम एक बंच मैंने सरसों लिए। मोटे डंठल वाले सरसों लेंगे तो पंजाब का ये स्पेशल पंजाबी साग बहुत ही टेस्टी क्रीमी क्रीमी बनेगा। तो इसे साफ कर लेंगे और डंठल में जो मोटे मोटे छिलके हैं उसे हम निकाल देंगे और पत्तियों में भी जो मोटे वाले पत्ती है उसमें छिलके होंगे उसे हम निकाल देंगे। तो इस तरीके से साग को हम पहले साफ कर लेंगे। और यहाँ पर एक बंच मैंने पालक लिया है और एक बंच ही मैंने बथुआ लिया है। बथुआ का भी मोटे डंठल होगा उसे निकाल देंगे और साफ कर लेंगे। तीनों सागों को मैंने बारीक बारीक काट करके एक साथ ही रख लिया है। इन्हें धो करके सीधा प्रेशर कुकर में डाल लेंगे। मैं कुकर में ही साग बनाऊंगी। इसमें डाल लेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में कटा हुआ अदरक एक से दो चम्मच, दो हरी मिर्च और थोड़े से लहसुन छील करके काट करके, और डाल देंगे एक छोटी चम्मच नमक। साग बहुत गलता है तो इसमें नमक कम ही डालें। आधा कप के लगभग पानी, क्योंकि साग से भी पानी निकलेगा और साग गलेगा। एक बार इन सारे चीज़ों को थोड़ा सा मिला देते हैं और कुकर का ढक्कन हम लगा देंगे और गैस पर इसे चढ़ा देंगे। गैस ऑन करके मीडियम फ्लेम रखिएगा। मीडियम फ्लेम पर एक सीटी आ जाए फिर हम गैस धीमा करके इसे गलने के लिए छोड़ देंगे लगभग पंद्रह से बीस मिनट। बिल्कुल धीमा फ्लेम रखिएगा, फिर अच्छे से गलेगा और मीठा साग बनेगा। साग बन रहा है, गल रहा है, तब तक हम आटा तैयार करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने मकई का आटा। तो यहाँ पर एक कटोरी ली है मैंने, एक कटोरी से नाप करके आटा लिया है। तो दो कटोरी से मैं आटा तैयार करूँगी। तो यहाँ पर दो कटोरी मैंने आटा लिया है। आटा को पहले छान लीजिए ताकि रफ पार्टिकल हो निकल जाए। इस तरीके का कोई कटोरी, ग्लास या कोई बर्तन ले लीजिए जिससे आप नाप सकें आटा को, क्योंकि पानी का भी हमें मेज़र करना है। तो दो कटोरी आटा के लिए यहाँ पर सवा कटोरी के लगभग एक कटोरी भर करके और फिर थोड़ा सा और डाल लेंगे। इस तरीके से इतना पानी डालेंगे तो मक्की का जो आटा है ना बिल्कुल परफेक्ट बनेगा और रोटी गेहूं के आटे की तरह बनेगा, टूटेगा नहीं, बिखरेगा नहीं, फटेगा नहीं। आप बेल करके इजली इस रोटी को बना सकते हो। पानी अच्छे से गर्म हो जाए, उबल जाए, इसमें आटे को हम डाल देंगे और धीमा फ्लेम कर देंगे, बिल्कुल स्लो, और अच्छे से हम आटे को मिक्स कर देंगे। गर्म पानी में, उबलते हुए पानी में आटा को डालेंगे तो अच्छा आटा में लचक आएगा, लचीला बनेगा और रोटी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी, न टूटेगी न बिखरेगी। आप आराम से गेहूँ की रोटी की तरह बेल करके पतले पतले फूली फूली सॉफ्ट सॉफ्ट इसकी रोटी आप बना सकते हो। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे। इस पर ढक्कन लगा करके छोड़ देंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है, इसे नॉर्मल होने देंगे। जब तक ये नॉर्मल होगा तब तक हम साग को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर गैस मैंने बंद कर दिया था पंद्रह मिनट के बाद में और कुकर से भाप भी निकल गया है। ढक्कन को ओपन कर लेते हैं, हटा देते हैं और साग यहाँ पर देख सकते हो अच्छा गल गया है। इसे घोटना है हमें, तो इस तरीके का दल घोटनी या मैसर कोई ले लीजिए और धीरे धीरे इसे दबा दबा करके घोट दीजिए, इसको तोड़ दीजिए। और इसी बीच इसमें हम मकई का आटा डाल देंगे। मक्के का आटा हो तो डालिए, नहीं तो बेसन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कई जगह पर कई लोग गेहूँ का आटा भी इसमें डालते हैं, गेहूँ का आटा भी पसंद करते हैं। जब भाप निकल गया, कुकर ठंडा हो गया था और फिर घोटते हुए मैंने गैस पर इसे चढ़ा दिया है। गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है और फ्लेम को स्लो रखा हुआ है। आप देख सकते हैं जब मैं मकई का आटा डाल रही हूँ तो ये धीरे धीरे साग के साथ पक रहा है, टूट रहा है और इसे हम घोट रहे हैं। तो इस तरीके से साग को हमें तैयार करना है। आप चाहो तो इसे मिक्सी के जार में डाल करके थोड़ा सा चला करके भी इसे तैयार कर सकते हो, पर इस तरीके से घोटेंगे तो इसमें जो आटा डालेंगे मकई का या फिर बेसन डालेंगे वो भी पक जाएगा और वो भी मिक्स हो जाएगा। तो साग यहाँ पर बहुत ही बढ़िया क्रीमी क्रीमी मिक्स होकर के तैयार हो गया है। इसका तड़का तैयार करते हैं। एक कढ़ाई में डाल लेंगे देसी घी। आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर थोड़ा तेल और थोड़ा घी भी डाल सकते हो। घी गर्म हो जाए तो एक छोटी चम्मच राई के दाने, एक छोटी चम्मच जीरा के दाने डाल देंगे। फूट जाए मसाले तो बारीक कटा हुआ एक बड़े साइज का प्याज डाल देंगे। प्याज को थोड़ी देर चलाएंगे और इस तरीके से कलर चेंज हो जाए, भून जाए तो फिर इसमें डाल देंगे दो चम्मच कटा हुआ लहसुन और एक चम्मच भर के ग्रेट किया हुआ या कटा हुआ अदरक बारीक काटिएगा। तीन से चार यहाँ पर मैंने हरी मिर्च डाली है, मिर्ची अपने हिसाब से ही डाली है। इस साग में लहसुन और अदरक ही मेन हीरो है। आप लहसुन और अदरक ज़्यादा डालेंगे फिर टेस्टी बनेगा। जब लहसुन और अदरक भून जाए फिर इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर डाल लेंगे। दो टमाटर मैंने काट करके डाला है बड़े साइज का। मसाले अपने हिसाब से आप तैयार कर सकते हो। जब भी आप टमाटर डालते हो तो थोड़ा सा नमक डाल दीजिए, टमाटर तुरंत गलेगा और मसाले तुरंत भून जाएंगे। टमाटर सॉफ्ट होते ही मसाला तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। इसमें आधी चम्मच धनिया पाउडर और बिल्कुल थोड़ी सी गरम मसाला। मसाला अपने हिसाब से ही डालिएगा, जैसा कि मैं बोल रही हूँ। साग है तो बहुत ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं है, मसाला थोड़ा ही डालिएगा, बहुत टेस्टी बनेगा। और थोड़ा सा करची से दबाते हुए टमाटर को मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पर मसाले तैयार है, अपने तैयार किए हुए साग को डाल देंगे।
और अच्छे से हम चलाते हुए साग को भून लेंगे। साग डालने के बाद में कुकर में जो चिपका हुआ है, लगा हुआ है, थोड़ा सा पानी डालिएगा और साग के अंदर डाल दीजिएगा और फिर इस तरीके से साग को अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। यहाँ पर कुकर का भी साग मैंने निकाल करके डाल दिया था, क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा लग रही होगी। ढक्कन को लगा देंगे मिक्स करने के बाद में और गैस का फ्लेम धीमा करके चार से पाँच मिनट इन्हें मसालों के साथ चला देंगे। तो साग यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। इसमें कटा हुआ हरा धनिया मुट्ठी भर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर Makke ki roti के साथ खाने के लिए बढ़िया सा टेस्टी सा क्रीमी क्रीमी साग तैयार है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और अगर इच्छा हो तो साग में आप घी का तड़का लगा सकते हैं, देखने में अच्छा लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। तो देसी घी मैंने गरम किया है दो चम्मच, इसमें थोड़े से लहसुन और अदरक बारीक चॉप किया हुआ डाल दिया है, थोड़े से हरी मिर्च और एक सूखी लाल मिर्च। थोड़ी देर इसे हिला देंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए, हल्का सा पक जाए और फिर साग के ऊपर डाल देंगे। इस तरीके से खाने और देखने में बहुत अच्छा लगता है। और ढाबा स्टाइल इसे तैयार करना है तो थोड़ा सा घी या बटर ऊपर से डाल दीजिए। तो ये यहाँ पर साग रेडी है, साग तैयार हो चुका है। अब आटा भी ढक्कन हटा करके देख लेते हैं। तो आटे में हाथ हम लगा सकते हैं। आटा इतना ठंडा हो चुका है कि इसे हम अच्छे से तैयार कर सके, मसल सके। आटा को पूरा ठंडा नहीं करना है, हल्का सा हाथ सहने लायक हो जाए फिर आप एक बड़े से परात में डाल लीजिएगा, क्योंकि इसे हमें मसलना है तो बर्तन हमें बड़ा ही चाहिए, थोड़ा फ्री चाहिए। और आटा अच्छे से सन गया है पर थोड़ा सा टाइट लग रहा है मुझे। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास में गर्म पानी लिया है। गर्म पानी का छींटा बीच बीच में आटे के ऊपर लगाते रहेंगे और अच्छे से आटा को हम मसल लेंगे जब तक कि इस तरीके से आटा तैयार नहीं हो जाता, सॉफ्ट नहीं हो जाता है। और हथेली के निचले वाले भाग से, पाम से और अच्छे से इसे इस तरीके से रगड़ेंगे। मक्के के आटे का जो ये तरीका है गूँथने का, बिल्कुल ऐसे ही गूँथेंगे, फिर रोटी इसकी सॉफ्ट बनेगी। तो इस तरीके से मैंने इसे गूँथा लगभग आठ मिनट, आठ से नौ मिनट इसे गूँथिएगा। जितना गूँथेंगे उतना ही सॉफ्ट आटा बनेगा। इस आटा को अच्छे से मसलना है और प्लेट में, थाली में इस तरीके से चिपक जाता है तो थोड़ा सा तेल या घी लगा दीजिए और फिर अच्छे से इसे मसलिए चारों तरफ से। इस प्लेट से निकल जाएगा आटा और आटा इस तरीके से चिकना हो जाएगा। तो देखने में लग रहा है ना गेहूँ के आटा जैसा। तो इस तरीके से मक्के का आटा तैयार कीजिएगा। जितना मसलेंगे उतना बढ़िया रोटी बनेगा, उतना ही सॉफ्ट रोटी बनेगा, ना टूटेगा ना फटेगा और बनाने में भी आसान रहेगा। थोड़ा सा सूखा आटा मैं मक्के का ले ली हूँ, हाथ में लगा लेंगे और सारे आटे का लोई तैयार कर लेंगे। गेहूँ के आटे के रोटी जो हम बनाते हैं उसे थोड़ा सा बड़ा रखिएगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मसल करके लोई मैंने तैयार की। चारों तरफ से एकदम चिकना, कहीं से कोई क्रैक्स नहीं है। तो आटा मैंने लगभग नौ से दस मिनट मसला है और थोड़ा थोड़ा गर्म पानी का छींटा मार करके इसे मसला है, तैयार किया है। फिर ये आटा इस तरीके से गूथेगा और बढ़िया लोई बनेगा और रोटी भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो यहाँ पर मैंने बनाया दो लोई और इसी तरीके से सारे आटे का लोई बना करके तैयार कर लेंगे। दो कटोरी आटे में लगभग ये सात आटे की लोई तैयार किया है मैंने, सात रोटी बनेगी। यहाँ पर एक चकला लिया है और एक लोई उठा करके सूखे आटे में लगा लेंगे और इस तरीके से दबा देंगे, या फिर इस तरीके से आप कर सकते हो तो थोड़ा सा हाथ से इस तरीके से इसे फ्लैट कर लेना और उसके बाद धीरे धीरे बेलन चलाते हुए इन्हें हम बेल लेंगे। तो बेलते हुए आपको पता लग रहा होगा आटा कैसा तैयार हुआ है और मक्के की रोटी कैसे बनाते हैं। कोई अनाड़ी आदमी भी, बच्चा भी इस रोटी को बना लेगा अगर आटे अच्छे से तैयार कर लिए तो। अभी मैंने एक रोटी बेल लिया है, आप यहाँ पर देख सकते हो गेहूं के रोटी की तरह बिल्कुल पतला पतला छोटे छोटे बढ़िया, न टूटा न फटा, बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गया। और मैंने प्लेट में डाल लिया है और इसी तरीके से सारे रोटी को हम बेल लेंगे। अगर आटा थोड़ा पुराना होता है, किनारा फटता है तो कोई शार्प धार वाला प्लेट ले लीजिए और इसे काट दीजिए, फिर चिकना चिकना रोटी बनेगा। पर अच्छे से आटा तैयार करेंगे तो करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऐसे ही आप रोटी बढ़िया बना सकते हो। तो यहाँ पर मैंने दो रोटी बेल करके दिखाया और इसी तरीके से सारे रोटियों को बेल करके प्लेट में रख लिया। अब इन्हें हम सेक लेते हैं। तो सेकने का तीन तरीका मैं बताऊंगी, आपको जो भी आसान लगता है उस तरीके से इसे बना सकते हो, सेक सकते हो। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मल डेली यूज़ वाले लोहा का तवा लिया है और खीरा का टुकड़ा जो हम काटते हैं फेंक देते हैं लास्ट का, उस पर थोड़ा सा तेल लगा करके तवा पर रगड़ दीजिए। तवा अच्छे से गर्म हो जाए फिर किचन टॉवल से पोंछ दीजिए। इस तरीके से नॉनस्टिक की तरह तवा आपका तैयार हो जाएगा। कोई सा भी रोटी बनाएंगे चिपकेगा नहीं और बहुत ही परफेक्ट बनेगा। इस ट्रिक को ज़रूर याद रखिएगा। आप इस पर इस तरीके से डोसा भी बना सकते हो, चिपकेगा नहीं। रोटी डालने के बाद में इस तरीके से ऊपर से थोड़ा सा हार्ड हो जाए, सूखा सूखा दिखाई दे, दो से ढाई मिनट में मीडियम फ्लेम पर तो पलट दीजिएगा। और दूसरी तरफ भी हम इसे घुमा घुमा करके अच्छे से हल्का हल्का प्रेस करके अच्छे से पका लेंगे। और फिर देख लीजिए पका नहीं पका, अच्छे से पक जाए रोटी, एक तरफ से कलर आ जाए तो इस तरीके का जाली लीजिए एक और फिर गैस पर डाल दीजिए। गैस का फ्लेम थोड़ा सा फास्ट कर दीजिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं रोटी बिल्कुल परफेक्ट फूलेगी, बैलून की तरह फूलेगी, सॉफ्ट बनेगी और दोनों तरफ से अच्छा पकेगा। और पकाते हुए गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा, जब बीच का दूसरी तरफ़ का पार्ट पकाते हैं फिर अच्छे से अंदर तक पकेगा। और इस तरीके से फूली फूली सुपर सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया रोटी बन करके तैयार होगा। तो इस रोटी को मैंने निकाल लिया, दूसरी रोटी डाल दिया है। अब रोटी को निकाल करके इसमें हम घी लगा देंगे। आप इस तरीके से घी लगा सकते हो। कई लोग तवा पर ही घी लगा देते हैं, तो आपको जैसा पसंद हो घी या बटर इसमें आप लगा सकते हो। तो ये बहुत ही परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया makkai ki roti तैयार हो गई है। अब दूसरे वाली रोटी भी पक गई है, इसे मैं तवे पर फुला करके दिखाती हूँ। तो एक जाली के ऊपर मैंने फुलाया और दूसरा तवा के ऊपर ही पलट करके मैंने हल्का हल्का इसे कपड़ा हाथ में ले लीजिए, फोल्ड करके और इसे दबा दीजिए। तो ये रोटी भी बिल्कुल परफेक्ट फूल गई। ये भी तरीका आप कर सकते हो, अगर हाथ जलने का खतरा है तो ये भी तरीका बहुत अच्छा है, तवे पर फुला सकते हैं। और तीसरी रोटी एक बार फिर मैंने डाली है, ये भी दोनों तरफ से पक गया। अब डायरेक्टली इसे हम गैस पर डाल देंगे और गैस का फ्लेम इस समय हल्का सा फास्ट कर देंगे। ये देखिए, ये तीसरी रोटी भी गैस पर अच्छी तरीके से फूल गया और दोनों तरफ से बिल्कुल परफेक्ट बन करके तैयार हो गया। अब इस तरीके से मैंने सारे रोटियों को बना लिया। तीन तरीका मैंने दिखाया, आपको जो भी सूटेबल हो उस तरीके से आप Makke ki roti बना सकते हो। किसी भी हालत में Makke ki roti परफेक्ट ही बनेगी। कोई बच्चा भी जिन्हें नहीं बनाने आता है वो भी बना लेंगे। तो रोटी भी तैयार है, साग भी तैयार है और साग रोटी मैंने सर्व किया है। तो आ गई ना ढाबे की याद। जो पंजाबी ढाबे में आप इस सीज़न में जाएंगे तो बहुत ही बढ़िया साग रोटी मिलती है। तो घर में ही आप इस रोटी को बना सकते हैं। मैं तोड़ करके दिखाती हूँ, हाथ लगाते ही टूटेगा, एकदम सॉफ्ट रुई जैसा और परफेक्ट फूला हुआ। आप देख सकते हैं गेहूं की रोटी की तरह फूला हुआ है एकदम। दोनों परत दो तरफ इसके फट जाएंगे, बिल्कुल सॉफ्ट फूला हुआ। आप इस रोटी को बना करके हटपॉट में रख दीजिए और बाद में भी थोड़ा सा गर्म करके खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो इस तरीके से आप Makke ki roti aur sarson ka saag बना सकते हैं और सर्दियों का एंजॉय कर सकते हैं। सर्दियों की ये खास recipe, पंजाब की ये खास recipe ट्राई कीजिएगा। अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दूसरी recipe के साथ। Bye bye.